आप लोग जानते होंगे कि करंट अफेयर्स आपके एग्जाम में कितना महत्वपूर्ण स्थान रखता है और हर एग्जाम में, चाहे आप लोग UPSC यानी कि सिविल सर्विस ias की तैयारी कर रहे हो या फिर आप लोग स्टेट PCS में mppsc हो गया, बिहार PCS, Chhattisgarh, Uttarakhand PCS, UP PCS हो गया, या इस तरह के और राज्यों में भी आपके PCS के एग्जाम होते हैं, उनमें भी क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में पूछे जाते हैं। या फिर आप लोग वनडे एग्जाम देख लीजिए, SSC, Bank, Railway, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस कांस्टेबल के लिए होता रहता है, एसआई, दरोगा, पटवारी के लिए होता रहता है। इन सब में करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। और मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि आप लोग अपने एग्जाम के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा, उनका मूल्यांकन किया करिएगा, तब आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि किस टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और आप लोग देखते हैं कि हर महीने की हम लोग लास्ट में उस महीने में जो भी घटनाएं घटती हैं उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। और अभी तक आप देखिए जनवरी फरवरी के हम लोग देख चुके थे, ये आप देखें current affairs march 2023 की जो घटनाएं हैं उनसे संबंधित क्वेश्चंस हैं। और monthly current affairs के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, वहां जाएंगे तो पिछले साल के हों या इस साल की जितनी भी क्लासें हैं सभी उसमें आपको मिल जाएंगे। तो चलिए इसमें मार्च महीने का पहला क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है। ये कह रहा है आप लोगों से पहला क्वेश्चन कि कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं, बताइए। तो इसमें आप देखेंगे कि सीईआरसी की बात हो रही है, सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन है ना, उसी की बात हो रही है, जिसकी स्थापना जुलाई 24 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे में हुई थी। ठीक है, तो आप देखेंगे इसमें ऑप्शन क्या लगा दोगे आप लोग, इसमें होगा आपका जिष्णु बरुआ, ये बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा इसमें। ठीक है, अगला है किसे सशक्त सीमा बल SSB की नई महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। SSB सुना है ना, कौन होगा इसमें? सशक्त सीमा बल की बात कर रहा हूं मैं, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी, नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो ये रश्मि शुक्ला है, कौन है? रश्मि शुक्ला, डी ऑप्शन ठीक है इसमें। अगला क्वेश्चन है प्रतिवर्ष विश्व वन्यजीव दिवस किस तारीख को मनाया जाता है?
प्रतिवर्ष विश्व वन्यजीव दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? एक मार्च, तीन मार्च, पांच मार्च या सात मार्च को? तो आप देखें हर साल तीन मार्च को दुनिया भर में विश्व वन्यजीव दिवस मनाया जाता है और इस दिवस को प्रतिवर्ष इसलिए मनाया जाता है कि दुनिया भर में तेजी से विलुप्त हो रहे वनस्पतियों और जीव जंतुओं की प्रजातियों की सुरक्षा के लिए लोगों में जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है कि लोग जागरूक रहें। और आप सभी लोगों को ये मालूम भी होगा कि बहुत सारी चिड़ियां आप लोग देखते थे जो पहले आपको आसपास आपके घर में घोंसले बनाकर रहती थी, आज वो विलुप्त हो गई। कीट पतंगे पहले देखते थे, तो ये जलवायु परिवर्तन का प्रभाव उन पर भी पड़ रहा है। क्या पड़ रहा है? प्रभाव पड़ रहा है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो इसमें तीन मार्च होगा। क्या होगा? तीन मार्च होगा। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है इस दिन, वन्य जीवों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए। और तीन मार्च 2014 को पहली बार विश्व वन्यजीव दिवस भी मनाया गया था। कब? तीन मार्च 2014 में पहली बार ये मनाया गया था। ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 20 दिसंबर 2013 को अपने अधिवेशन में वन्यजीवों की सुरक्षा के प्रति लोगों को जागरूक करने, वनस्पति के लुप्तप्राय प्रजातियों के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए तीन मार्च को हर साल विश्व वन्यजीव दिवस मनाने की घोषणा की थी। ठीक है। और आप देखते हैं सबसे पहले साल अठारह सौ बहत्तर में वाइल्ड एलिफेंट प्रिजर्वेशन एक्ट पारित हुआ था। और 2023 की अगर हम लोग थीम की बात करें तो यानी कि सब्जेक्ट की बात करें तो वन्यजीव संरक्षण के लिए साझेदारी इस बार की थीम रखी गई है। और 2022 की थीम क्या थी? पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली के लिए प्रमुख प्रजातियों को फिर से लागू करना। तो आप देखें पहली बार कब मनाया गया था और इसकी थीम क्या रखी गई है, ये क्वेश्चन इस तरह के पूछ लेते हैं जब कोई दिवस आपका मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हैनानी हैकानी जखालू भारत के किस राज्य की पहली महिला विधायक बनी? हैकानी जखालू भारत के किस राज्य की पहली महिला विधायक बनी? अब आप सोचिए कि महिलाएं कितनी हम लोग कम आंक कर देखते हैं उन्हें, और कि आधी आबादी है उनकी, और उस राज्य में पहली बार कोई महिला विधायक बन रही है। त्रिपुरा, मेघालय या आप देखेंगे असम, नागालैंड। क्या लगाओगे इसमें बताइए? अभी चुनाव भी हुआ था यहां, जहां चुनाव हुआ था तो वहीं बनी होंगी। क्या होगा इसमें? आप देखेंगे नागालैंड होगा। क्या होगा? नागालैंड। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। और नागालैंड की अगर हम लोग बात करें तो चलिए एक बार आप लोग नागालैंड को देख लीजिए।
देखिए ये हमारा भारत का map है, इसमें नागालैंड ये है कोहिमा इसकी राजधानी, इसकी सीमा अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर से लगती है, तीन राज्यों से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी म्यांमार से लगती है। किससे लगती है? म्यांमार से। एक दिसंबर उन्नीस में इसकी स्थापना की गई थी। विधानसभा में साठ सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में एक सीट देखने को मिलेगा। और नेफ्यू रियो यहाँ के क्या है, मुख्यमंत्री हैं, राज्यपाल यहाँ के जगदीप जगदीश मुखी हैं। और इसका क्षेत्रफल आप देखें कितना है, सोलह हजार पांच सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, तो आप समझिएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में पत्र सूचना कार्यालय पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक बने हैं? कौन है ये बताइए पीआईबी के? तो ये आप देखेंगे इसमें आप लोग राजेश मल्होत्रा हैं, राजेश मल्होत्रा हैं। पीआईबी को आप लोग फॉलो भी करते होंगे, समझ रहे हो आप लोग। इसकी स्थापना जून 1919 में हुई थी, समझ रहे हैं। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा, तो सी ऑप्शन ठीक होगा इसमें। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्रतिवर्ष दुनिया भर में शून्य भेदभाव दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? शून्य भेदभाव दिवस की बात हो रही है। एक मार्च, तीन मार्च, पांच मार्च, छह मार्च। तो एक मार्च को दुनिया भर में आप देखते हैं कि आपका शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। और एक मार्च को महिलाओं को महिलाओं और लड़कियों के साथ भेदभाव असमानता को चुनौती देने के उद्देश्य से मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2014 से हुई थी। इसे एड्स कार्यक्रम से जोड़ा जाता है क्योंकि संयुक्त राष्ट्र का मानना है कि एड्स को मिटाने के लिए महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाव से लड़ना जरूरी है। और संयुक्त राष्ट्र की बात करते हैं तो आप सभी को मालूम होना चाहिए, यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। 24 अक्टूबर 1945 में स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में उसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है बताइए? प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ये आप देखेंगे एक मार्च को ही मनाया जाता है। कब? एक मार्च को ही मनाया जाता है। नागरिक सुरक्षा के महत्व और दुर्घटनाओं या आपदाओं की स्थिति से रोकथाम के लिए जागरूकता बढ़ाने और उसे रोकथाम पर ध्यान आकर्षित करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इंटरनेशनल सिविल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन का संविधान 17 अक्टूबर 1966 को अपनाया गया था। 1 मार्च 1972 को इसे लागू किया गया था और अंतर्राष्ट्रीय नागरिक सुरक्षा संगठन की ओर से 1990 में इसे अस्तित्व में लाया गया था और तब से 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाने की परंपरा चल रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हाल ही में बो वान थोंग किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं?
वो वान थो उंग। ये कहाँ के राष्ट्रपति बने हैं? ये आप देखें वियतनाम के बने हैं। कहाँ के बने हैं? वियतनाम के बने हैं। वियतनाम एशिया में ही आप लोगों को देखने को मिलेगा, हनोई इसकी राजधानी है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। किसने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब अपने नाम किया है, यानी कि जीता है? ये है अनुपमा उपाध्याय। कौन है? अनुपमा उपाध्याय। अनुपमा उपाध्याय और मिथुन मंजूनाथ ने चौरासीवीं सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में क्रमशः महिला और पुरुष वर्ग वर्ग के एकल खिताब जीते हैं। अनुपमा ने महिला एकल के फाइनल में आकर्षी कश्यप को हराया है, वहीं पुरुष एकल के फाइनल में मिथुन ने प्रियांशु राजावत को हराकर प्रतिष्ठित ट्रॉफी अपने नाम की है इसमें। तो ये आप लोग याद रखिएगा, इसमें सी होगा। प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि 8 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 8 मार्च को ये मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। और ये क्यों मनाया जाता है, ये सवाल आप लोगों के मन में जरूर आता होगा। और शुरुआत इसकी किस तरह से हुई, तो 1910 में क्लारा जेटकिन नाम की एक महिला ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बुनियाद रखी थी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस या महिला दिवस कामगारों के आंदोलन से निकला था, जिसे बाद में संयुक्त राष्ट्र ने भी सालाना जश्न के तौर पर मान्यता दी थी। और पहली पहले यानी कि 1908 में तब शुरू हुआ था जब करीब 15,000 महिलाओं ने न्यूयॉर्क शहर में एक परेड निकाली थी और उस उनकी मांग थी कि महिलाओं के काम के घंटे तम, कम किए जाएं, तनख्वाह अच्छी मिले और महिलाओं को वोट डालने का हक मिले। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और आप देखेंगे इसकी और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को औपचारिक मान्यता 1975 में मिली थी, जब संयुक्त राष्ट्र ने भी ये जश्न मनाना शुरू किया था। और संयुक्त राष्ट्र ने इसके लिए पहली थीम 1996 में चुनी थी, जिसका नाम था गुजरे हुए वक्त का जश्न और भविष्य की योजना। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और एक बात आप लोगों को याद रखनी चाहिए कि अब महिलाओं के साथ अगर कोई भेदभाव की बात करता है और उन्हें कमजोर समझने की बात करता है तो उससे बड़ा बेवकूफ़ कोई हो ही नहीं सकता है। दो हज़ार तीस, 2023 की थीम क्या रखी गई है? डिजी डिजिट ऑल लैंगिक समानता के लिए आविष्कार एवं तकनीक इस बार की थीम रखी गई है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में वित्त मंत्रालय के तहत 28वें लेखा महा महानियंत्रक बने हैं? बताइए। यह आप देखेंगे एस एस दुबे। कौन है? S S Dubey. C option ठीक है इसमें।
किसने BBC Indian Indian sports women of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? यह है मीराबाई चानू। मीराबाई चानू, मीराबाई चानू है कौन, ये आप लोगों को मालूम होगा। वेट लिफ्टर हैं ये, इंडियन वेट लिफ्टर, ठीक है। साइखोम मीराबाई चानू इनका नाम है। 8 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में इनकी, इनका जन्म हुआ था। किस फुटबॉल टीम ने संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? किसने जीता है? ये आप देखेंगे कर्नाटक ने जीता है। किसने? कर्नाटक ने जीता है। चलिए एक बार कर्नाटक को देख लेते हैं हम लोग। ये आप देखें कर्नाटक है, बेंगलोर इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था और इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। आप देखें विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। एक लाख इक्यानवे हजार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। यहाँ के अगर हम लोग मुख्यमंत्री की बात करें तो आप देखें बसवराज बोम्मई हैं, थावरचंद गहलोत यहाँ के राज्यपाल हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। किसने प्रित्जकर अच्छी अच्छी आर्किटेक्चर प्राइज 2023 जीता है? बताइए कौन होगा ये? डेविड चीपरफील्ड। बी कह रहा है आपसे Moody Johnsland, Steven Clark, Etham Morris. तो ये आप देखें डेविड चीपरफील्ड होगा, ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक है इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन विद्या देवी भंडारी के स्थान पर नेपाल के नए राष्ट्रपति बने हैं? ये आप देखिए रामचंद्र पौडेल बने हैं। और नेपाल की अगर हम लोग बात करें तो हमारा ही पड़ोसी है नेपाल, हमारे सांस्कृतिक संबंध भी काफी मिलते जुलते हैं। यहाँ आप देखें काठमांडू इसकी राजधानी है, देखिए यह नेपाल, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम और हमारे पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। जब भी किसी राज्य की या देश की चर्चा होती है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रख लिया करेगा, उसकी सीमा किन किन से लग रही है, ठीक है। इसकी सीमा आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय, इसकी नेपाल की सीमा चाइना से भी लगती है। नेफियो रियो कौन सी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं? नेफ्यू रियो ये पांचवी बार मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है, नागालैंड के। ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में सुने हैं, भारतीय निर्वाचन आयोग के बारे में। ये संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद एक किसने संवैधानिक संस्था है। संवैधानिक संस्था कहने का मतलब होता है कि अनु, संविधान के किसी अनुच्छेद में उसका उल्लेख किया गया है। तो इसमें आप देखें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अनुच्छेद 324 को आप लोग पढ़िए, इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त थे।
कौन न्यूयॉर्क के कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज बने हैं? बताइए। तो ये आप देखें कौन होंगे? अरुण, अरुण सुब्रमण्यम होंगे। बी ऑप्शन ठीक है इसमें। मानिक साहा लगातार दूसरी बार किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? ये भैया त्रिपुरा के बने हैं, त्रिपुरा के बने हैं। कहाँ के? त्रिपुरा के बने हैं। त्रिपुरा में भी अभी चुनाव हुआ था। ये है आप देखिए त्रिपुरा, अगरतला इसकी राजधानी है। पश्चिम बंगाल बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरे हुए, इसकी सीमा असम और मिजोरम से लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखेगी, रखिएगा इसके बारे में। चलिए कुछ और बता देता हूँ त्रिपुरा के बारे में कि यहाँ विधानसभा में कितनी सीटें हैं। इसे आप देखेंगे संघ केंद्र शासित प्रदेश कब बनाया गया था? 1 नवंबर 1956 में, और इसे राज्य का दर्जा दिया गया था इक्कीस, 21 जनवरी 1972 में। सत्यदेव नारायण आर्य यहाँ के क्या है, राज्यपाल हैं, मुख्यमंत्री हैं मानिक साहा। विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में 1 सीट है, लोकसभा में 2 सीटें देखने को मिलेगी। 10,491 वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। तो मानिक साहा की बात हो रही है, ठीक है। कौन भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनी है? अब आप देखिए महिलाएँ कहाँ कमजोर हैं, जहाँ उन्हें मौका मिल रहा है बहुत बेहतर अपना कर्तव्य दिखा पा रही हैं। शालिजा धामी होंगी ये, सी ऑप्शन ठीक है इसमें, शालिजा धामी। 10 मार्च 2023 को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है बताइए? तो ये चौवनवा मनाया है इन्होंने। कौन सा? चौवनवा बनाया है इन्होंने। और स्थापना हुई थी 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो इसमें आप लोग क्या लगा दोगे? चौवनवा, बी ऑप्शन ठीक है इसमें। अगला है प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? किडनी आप लोग देखते हैं ना, कहते हैं किडनी खराब हो गई किसी की, किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, बताइए तो ये कब मनाया जाता है? ये आप देखते हैं कि इस बार 9 मार्च को मनाया गया था, 9 मार्च को, लेकिन मार्च महीने के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। मार्च महीने के दूसरे गुरुवार को, मार्च महीने के दूसरे गुरुवार को। तो इसमें आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो सी ऑप्शन ठीक होगा। और एक तरह से लोग जागरूक रहें, इसीलिए आप देखते हैं मनाते हैं इसे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, ऑस्कर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? ऑस्कर पुरस्कार ये मिला है ब्रेंडन फ्रेजर को। अगला क्वेश्चन है, किसी वर्ष 2022 का व्यास सम्मान मिला है? व्यास सम्मान ये है डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी। ये आप देखते हैं कब शुरू हुआ था, पहली बार कब दिया गया था? उन्नीस सौ, पहली बार 1991 में दिया गया था और बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है ना, ठीक है।
रामविलास शर्मा को मिला था पहली बार। कौन व्यक्ति हाल ही में आईटी कंपनी टेक महिंद्रा के नए सीएमडी और सीईओ बने हैं? कौन बन गए, किन्हें जिम्मेदारी मिल गई? तो ये आप लोग देखेंगे कौन होगा इसमें, मोहित जोशी, मोहित जोशी होंगे टेक महिंद्रा के, ये आप देखें सीईओ एमडी बने हैं मोहित जोशी, ये आप लोग याद रखिएगा। और 24 अक्टूबर 1986 में इसकी स्थापना हुई थी, पुणे महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। कौन वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट बनी है? अब आप देख लीजिए, सुरेखा यादव बनी है, डी ऑप्शन ठीक है इसमें। किस पुरुष क्रिकेटर को फरवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? ये है हैरी ब्रुक, इंग्लैंड के हैं ये। इसमें आप लोग क्या लगा दोगे? सी ऑप्शन ठीक है। आईसीसी की बात करें तो आप लोग जानते हैं ना, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात होती है, और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो 15 जून 1909 में हुई थी। दुबई संयुक्त अरब अमीरात में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। किस महिला क्रिकेटर को फरवरी महीने के लिए ICC player of the month का अवार्ड मिला है? ये कौन है? ये आप देखते हैं एस एस्ले गार्डनर हैं, ऑस्ट्रेलिया की है, बी ऑप्शन ठीक है। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है बताइए? उपभोक्ताओं के भी अधिकार हैं कि उन्हें सही कुछ मिले सब कुछ खाने के लिए, तो ये 15 मार्च को मनाया जाता है। कब? 15 मार्च को मनाया जाता है, विश्व उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या रखी गई है? हरित ऊर्जा के संक्रमण के माध्यम से उपभोक्ताओं को सशक्त बनाना। ये आप लोग याद रखिएगा, रख पाओगे या नहीं रख पाओगे? उपभोक्ता दिवस। और पहला उपभोक्ता आंदोलन उन्नीस सौ तिरासी में देखा गया था, समझ रहे? और विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस अमेरिकी कांग्रेस को के राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी ने के विशेष संदेश से प्रेरित है, जो 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ को उन्होंने दिया था। फिर आप देखिए पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में उस तारीख को चिन्हित किया गया, तब हर साल महत्वपूर्ण मुद्दों अभियानों पर कार्रवाई करने के लिए दिन का उपयोगी है। और 9 अप्रैल उन्नीस सौ पचासी को संयुक्त राष्ट्र ने उपभोक्ता संरक्षण के लिए सामान्य दिशा निर्देश जारी किए थे। उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार मनाया गया था विश्व उपभोक्ता दिवस, ठीक है। चलिए भी आप लोग याद रखिएगा। सुरक्षा का अधिकार होना चाहिए, सूचित किए जाने का अधिकार, चुनने का अधिकार, सुने जाने का अधिकार, समस्या के समाधान का अधिकार, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार होना चाहिए। 15 मार्च जारी सिपरी की वर्ष 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश कौन सा है? बताइए भैया। सिपरी की जो रिपोर्ट आती है उसी की बात हो रही है।
आयातक, आयातक पूछ रहा है, यानी कि खरीदारों की बात हो रही है इसमें। किसकी बात हो रही है? खरीदारों की बात हो रही है। तो भैया इसमें तो मुझे लगता है कि क्या लगाओगे आप लोग, जो international stock international peace research institute है ना, सिपरी, वही आप देखते हैं trades and in trades and international arm transfer report जारी करता है ना, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे भारत ही बना हुआ है, भारत सबसे बड़ा आयातक बना हुआ है। और ये सिपरी की बात करें, ये एक स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है जो आयुध हथियार नियंत्रण निरस्तीकरण में अनुसंधान हेतु समर्पित है और 1966 में इसकी स्थापना हुई थी स्टॉक स्वीडन, स्वीडन में, ठीक है। तो जरूर इसके बारे में याद रखिएगा आप लोग। तो भारत ही होगा। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत में अमेरिका के, भारत में अमेरिका के नए राजदूत बने हैं इसमें? ए है एरिक गारसेटी, बी ऑप्शन ठीक है। कौन प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं? ए है रवि चौधरी। कौन है? रवि चौधरी। ये आप देखिए वहां की नागरिकता ले ली इन लोगों ने, समझ रहे हैं आप लोग, भारतीय मूल के हैं लेकिन भारत से इनका संबंध रहा है, ठीक है, रवि चौधरी। अगला है प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय गणित, गणित दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? गणित दिवस की बात कर रहा हूं, अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस ये कब मनाया जाता है? अगर आपको मालूम होगा तो आपने बता दिया होगा, 14 मार्च को मनाया जाता है। कब? 14 मार्च को मनाया जाता है। ए ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही है। सभी के लिए गणित इस बार की थीम रखी गई है इसकी, ये भी याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रतिवर्ष विश्व नींद दिवस कब मनाया जाता है? विश्व नींद दिवस की बात हो रही है भैया, नींद लो पूरी, समझ रहे हैं? वो कहते हैं ना भूखे पेट भजन नहीं होते हैं, उसी तरह नींद के बिना भी कुछ नहीं होता है। तो ये आप कब मनाई जाती है? आप देखेंगे 17 मार्च को मनाया गया है इस बार, और विश्व नींद दिवस मनाया गया। और आपको बता दूं इस दिवस को प्रतिवर्ष मार्च महीने के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है। मार्च महीने के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है और इस दिवस को प्रतिवर्ष मार्च महीने के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है। इसलिए इस, इस दिवस को मनाने का उद्देश्य नींद और इसके महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है एक तरह से, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। आपको मालूम है बहुत सारी बीमारियां भी हो जाती हैं इससे।
मानसिक बीमारियां। इस बार की थीम रखी गई है सेहत के लिए जरूरी, नींद सेहत के लिए जरूरी। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में Shaktikanta Das governor of the year पाने वाले अब तक के कौन से भारतीय बने हैं? ये आप देखें दूसरे बने हैं। कौन बने हैं? दूसरे बने हैं। आरबीआई यानी कि रिजर्व Bank ऑफ इंडिया की बात हो रही है, वहीं के उसकी के अध्यक्ष है ना ये अभी। इन्हें सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड 2023 में गवर्नर ऑफ द ईयर का सम्मान मिला है और ये दूसरे भारतीय गवर्नर हैं। इससे पहले आप देखें 2015 में आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को दिया गया था और उन्हें भी यह अवार्ड बेहतर प्रबंधन के लिए दिया गया था। आरबीआई यानी कि रिजर्व Bank ऑफ इंडिया, बैंकों का Bank भी कहते हैं, हमारी केंद्रीय Bank भी है। 1 अप्रैल 1935 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। कौन आईटी कंपनी टीसीएस के नए सीएमडी और सीईओ बने हैं? तो के, के कृतिवासन है, सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। जो आप देखते हैं टाटा कौन है? एक बहु का, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज है ना, एक भारतीय बहुराष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी है। 1968 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस की बात हो रही है, ये 16 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 16 मार्च को मनाया जाता है। और इसी दिन वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में मोहिस के माध्यम से पोलियो वैक्सीन की पहली खुराक दी गई थी, तभी से आप देखते हैं ये मनाया जाने लगा 16 मार्च। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस किस तारीख को मनाया जाता है? इसमें तो हम लोग आप देखते हैं कि नीचे से टॉप करते हैं हम जब इंडेक्स आता है, 20 मार्च को मनाया जाता है। अरे भाई खुश रहिए, 20 मार्च को मनाया जाता है। इस बार की थीम रखी गई है सावधान रहें, आभारी रहें, दयालु बने। क्या बने? दयालु बने। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस की बात हो रही है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। 20 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 20 मार्च को मनाया जाता है। और आप देखें संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 2011 में यह संकल्प अपनाया गया था, खुशी मानव का मूलभूत अधिकार होना चाहिए। हर देश का आर्थिक विकास मानव की खुशी उसके लाइफ स्टाइल को बेहतर बनाने पर आधारित होना चाहिए। और 2012 में इस संकल्प को अपनाते हुए अंतर्राष्ट्रीय खुशी दिवस हर साल 20 मार्च को मनाने की घोषणा हुई थी और 2013 में पहली बार यह अंतर्राष्ट्रीय खुशी दिवस मनाया गया था। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जारी वर्ष 2023 की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है?
अब बताइए, हमें मिला है 125वां। कितना? 125वां। हम लोग नीचे से टॉप कर रहे हैं लगभग। ये आप देखेंगे कि 125वां मिला है हमें। और जो हमारे पड़ोसी हैं उसमें पाकिस्तान 108वें नंबर पर है, श्रीलंका 112वें नंबर पर है, बांग्लादेश तो 118वें नंबर पर है, नेपाल 78वें नंबर पर है, चीन आप देखें अड़सठ चौंसठवें नंबर पर है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब आप सोचिएगा कि क्या सोचना है आप लोगों को कि हम लोग कितने दुखी रहते हैं, हम लोग कितने दुखी रहते हैं एक तरह से। UN sustainable development solutions network ने वर्ल्ड इस ए, आप देखेंगे वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट जारी की थी ना, 136 देशों को आप देखेंगे इसमें शामिल किया गया था। फिनलैंड लगातार छठी बार शीर्ष पर बना हुआ है, डेनमार्क दूसरे पर, तीसरे पर आइसलैंड आपको देखने को मिलेगा। 136 देशों में भारत को 125वां स्थान मिला है। 2022 में आप देखेंगे 146 देशों में 136वें स्थान पर थे हम लोग। हम लोग अपने पड़ोसियों से, पाकिस्तान की देखिए कितनी बुरी स्थिति बनी हुई है, उससे पीछे हैं हम लोग। किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका शिव शंकरी को वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है? सरस्वती सम्मान मिला है ना, ये है तमिल की। कहाँ की है? तमिल की है ये, ठीक है। ये आप देखेंगे तमिल की है, तमिल या ए ऑप्शन। 1991 में ये शुरू किया गया था, ठीक है, और पहली बार हरिवंश राय बच्चन को दिया गया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। सरस्वती सम्मान की बात हो रही है। और शिव शंकरी को यह सम्मान उनकी 2019 की आत्मकथा सूर्यवंशम के लिए दिया गया है। और के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाने वाला साहित्य का प्रतिष्ठित पुरस्कार किसी भी भारतीय भाषा के लिए दिया जाता है। कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण कुमार सिंह के स्थान पर बीपीसीएल के नए चेयरमैन और प्रबंध निदेशक बने हैं? जी कृष्ण कुमार बने हैं। कौन बने हैं? जी कृष्ण कुमार। भारत पेट्रोलियम, क्या भारत पेट्रोलियम की बात हो रही है। इसकी स्थापना आप देखें 1976 में हुई थी। मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, किस देश से संबंधित खिलाड़ी टिम पेन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? ये कहाँ के थे? ऑस्ट्रेलिया के थे। कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के थे। किससे? क्रिकेटर हैं, ठीक है। और कैनबरा इसकी राजधानी है ऑस्ट्रेलिया की। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? वन दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस। अरे भाई, वनों के प्रति भी जागरूक रहिए। तो ये आप देखते हैं 21 मार्च को मनाया जाता है वन दिवस। 21 मार्च को वन दिवस मनाया जाता है हर साल, ठीक है, हर साल मनाया जाता है ये।
इसका प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2012 को पारित किया था और 2023 की थीम रखी गई वन और स्वास्थ्य। और आपने देख लिया कोरोना महामारी में कि ऑक्सीजन कितनी ज़रूरी रहती, पेड़ हमारे लिए कितने ज़रूरी हैं। 2013 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया गया था, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व कविता दिवस कब मनाते हैं? कविता दिवस की बात हो रही है, ये कब मनाया जाता है बताइए भैया। इसमें आप देखेंगे 20 मार्च, 21 मार्च या 22 मार्च, कब मनाते हैं ये? आप मनाते हैं 21 मार्च को। कब? 21 मार्च को आप लोग विश्व कविता दिवस मनाते हैं। और ये आप देखते हैं संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 1999 में प्रतिवर्ष 21 मार्च को विश्व कविता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी और जिसके बाद पहली बार ये सन 2000 में मनाया गया था। और इसका मनाने का उद्देश्य है कविताओं का प्रचार प्रसार करना। इस बार की theme always be a poet even in price रखा गई, रखी गई थीम, ठीक है, 21 मार्च को। अगला है, किसे दीपक बागला के स्थान पर इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? इन्वेस्ट इंडिया की तो मनमीत के नंदा को, ये आप देखें मनमीत के नंदा को। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। भारत के किस, भारत की किस प्रथम महिला खिलाड़ी के नाम पर रायबरेली में स्टेडियम बनाया गया है? रायबरेली रानी रामपाल, रानी रामपाल के नाम पर। बरेली उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं और रानी रामपाल हमारे देखते हैं हॉकी प्लेयर हैं ये, ठीक है। ये आप देखेंगे अगर उत्तर प्रदेश लखनऊ राजधानी इसकी, उत्तर प्रदेश में ही रायबरेली देखने को मिलता है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली, 8 राज्यों से एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है, टोटल 9 राज्यों से। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें देखने को मिलेंगी। और राजनीति की दृष्टि से इसीलिए महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश। और कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है इसमें, ठीक है। प्रति वर्ष पूरे भारत में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? शहीद दिवस की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि 23 मार्च को आप लोग क्या मनाते हैं? शहीद दिवस मनाते हैं। 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है। और भारत के 3 बहादुर क्रांतिकारी भगत सिंह से राजगुरु और सुखदेव की याद में मनाया जाता है। 1931 में, इकतीस में इन तीनों को लाहौर में फांसी दी गई थी ना, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाते हैं? विश्व मौसम विज्ञान दिवस ये 23 मार्च को मनाया जाता है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस। इस बार की थीम रखी गई है the future of weather climate and water across generations रखी गई है।
और जो मौसम के विज्ञान के साथ इसमें हो रहे बदलाव के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए एक तरह से विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च को। कब? 23 मार्च को। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और विश्व मौसम विज्ञान संगठन है ना, उसमें आप देखते हैं कि 25 मार्च 1950 को डब्ल्यू एम ओ कन्वेंशन के अनुसमर्थन द्वारा स्थापित हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। ये 1961 से मनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन सा राज्य हाल ही में राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? और काफी विरोध भी हो रहा है इसका, वहां के डॉक्टर कर रहे हैं। और ये राइट टू बिल यानी कि विधानसभा से पारित हुआ है अभी। अब आप देखें राज्यपाल के पास जाएगा, राज्यपाल सहमति देगा, वो कानून बन जाएगा। और आम इंसानों के लिए अच्छी बात है, क्योंकि आप देखेंगे इसमें कहा गया है कि किसी को पैसे के अभाव में इलाज की कमी नहीं रहेगी, उसे इलाज करना वो प्राइवेट हॉस्पिटल हो कोई भी हो, जब आप देखते हैं सीरियस किसी की कंडीशन रहती है तो उसे भर्ती इलाज करना जरूरी हो जाएगा। तो ये आप देखते हैं राजस्थान की बात हो रही है। और राजस्थान की बात करें तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, 3,42,239 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जयपुर इसकी राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब से लगती है। विधानसभा में 200 सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। और यहाँ के कलराज मिश्रा यहाँ के राज्यपाल हैं, अशोक गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री देखने को मिलेंगे। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जल दिवस का मनाया जाता है। विश्व जल दिवस की मैं बात कर रहा हूं, ये कब मनाया जाता है ये आप सभी को मालूम होगा कि विश्व जल दिवस कब मनाते हैं। ये 22 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाते हैं आप लोग। क्या मनाते हैं? विश्व जल। जल ही जीवन है, जल के प्रति भी जागरूक रहिए भैया। दरअसल 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को संयुक्त राष्ट्र असेंबली में प्रस्ताव लाया गया था और जिसमें यह घोषणा की गई थी 22 मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे से दुनिया भर में 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या रखी गई है? सुरक्षित स्वच्छ पेयजल स्वच्छता के अधिकार इस बार की थीम रखी गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अर्जेंटीना के लुइस कैफ रैली को एबेल प्राइज 2023 मिला है, जो इस क्षेत्र में दिया जाता है। किस क्षेत्र में दिया जाता है? गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। किसके? गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। बी ऑप्शन ठीक है इसमें। केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता, ये आप देखेंगे चौदह चार परसेंट बढ़ाकर कर दिया। कितना कर दिया? ये आप देखते हैं बयालीस परसेंट कर दिया। प्रतिवर्ष विश्व क्षय रोग दिवस का मनाया जाता है। विश्व क्षय रोग दिवस, वर्ल्ड टीबी डे की बात हो रही है। टीबी डे जानते हो? तो ये 24 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 24 मार्च को मनाया जाता है।
और भारत ने आप देखते हैं कि लक्ष्य भी रखा हुआ है 2025 तक देश को क्षय टीबी मुक्त करना, और जबकि इसके उन्मूलन के लिए वैश्विक लक्ष्य 2030 है। और इस बार की थीम क्या रखी गई है? हाँ, हम क्षय रोग का उन्मूलन कर सकते हैं। अठारह सौ बयासी में इस दिन को रॉबर्ट कोच ने क्षय रोग के कारक माइकोबैक्टीरियम बैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की खोज की थी और घोषणा की थी। इस उनकी खोज ने इस बीमारी के निदान में इलाज में एक तरह से आप देखेंगे। चलिए ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन भारतीय मूल के व्यक्ति टेक्स्ट एडिटिंग प्लेटफॉर्म ग्रामरली के नए सीईओ बने हैं? ये आप देखेंगे कौन है, ये है आप लोगों को देखने को मिलेगा कौन, सुरेश कुमार दास हैं। कौन से दास हैं? या राहुल चौधरी हैं, या आप देखते हैं कि अमित सिंह वैष्णव हैं, या राहुल, राहुल रॉय चौधरी होंगे इसमें, ठीक है, बी ऑप्शन ठीक है। ये प्रतिवर्ष विश्व रंगमंच दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ये 27 मार्च को मनाया जाता है। विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? 27 मार्च को। और आपको बता दूँ कि 1961 में इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट ने इस दिन की स्थापना की थी। इस दिन को मनाने की का उद्देश्य लोगों में थिएटर को लेकर जागरूकता लाना, थिएटर की अहमियत याद दिलाना है। इस साल की थीम रखी गई theatre and a culture of peace रखी गई इस बार की थीम, ठीक है। अगला है, कौन मार्कोस त्रियोजो के स्थान पर न्यू डेवलपमेंट बैंक के नई प्रमुख बने हैं? एनडीबी के। तो बताइए, इसकी स्थापना 2000 जुलाई 2000 कब हुई थी? 14 में। शंघाई चाइना में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। यह है डेल्मा रूसेफ, बी ऑप्शन ठीक रहेगा। किस क्रिकेट टीम ने पहली बार आयोजित वुमेन प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता है? महिलाओं का जो प्रीमियर लीग हुआ है, आईपीएल हुआ है, तो ये मुंबई इंडियंस ने जीता है, मुंबई इंडियंस ने जीता है। पुरुषों का तो 2008 में शुरू हुआ था, लेकिन महिलाओं का 2023 से ही शुरू हुआ है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। और इसमें आप देखते हैं कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम को 7 विकेट से हराया है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ईपीएफओ ने वर्ष दो हज़ार तेईस, बाईस तेईस के लिए कर्मचारी भविष्य निधि पर ब्याज दर 8.10% से बढ़ाकर कितनी कर दी है? या 8.15% कर दी है, आठ दशमलव परसेंट पंद्रह परसेंट कर दी है। एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइजेशन है ना, उसी की बात हो रही है, ठीक है, तो उसी में तो इस तरह से आप देखेंगे कि मार्च महीने में जो घटनाएँ घटी उनसे संबंधित आपकी परीक्षाओं के लिए कौन-कौन से क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हो सकते हैं, उन्हें हम लोगों ने एक एक करके देख लिया है। आपके कोई सुझाव हो, मेरे से सवाल हो तो आप लोग नीचे लिख सकते हैं और हर महीने का करंट अफेयर्स हम लोग कवर करते रहते हैं, ठीक है।
और डेली करंट आपका आता रहता है, जो आप देखते हैं दैनिक जागरण का डिस्कशन होता रहता है, तो यही चैनल के पर आप देखते हैं कि जाते हैं मेन पेज पर, तो वहीं आप लिंक दी गई है, उस चैनल को जोड़ के रखा गया, तो वहाँ जाकर आप लोग डाउनलोड ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको डेली पढ़ना है तो।